What's up guys, welcome back to Indian Soldier 1 लेके हैं आपके लिए एक brand new episode of gaming news और guys, इस gaming news के episode में आगे बढ़ने से बहले एक छोटी सी speed bump news में आपको दे दूँ और वो speed bump ये है कि Kalra Electronics या किसी भी इस समय retailer के पास पुरी Delhi में Star Wars Jedi Fallen Order के जो PS4 discs हैं और Xbox One discs हैं वो available नहीं है आपने से बहुत लोग मेरे को comment कर रहे हैं और साथ में Kalra जी को भी मतलब रिंकु जी को भी आप contact करने की कोशिश कर रहे हैं और वो कहीना कही reply ने दे पा रहे हैं सबका वो इसलिए क्योंकि stock नहीं है तो उनसे मैंने भी disc लेने जाना है तभी मैं अभी तक उसका gameplay भी नहीं कर पाया हूँ तो hopefully आज रात को मतलब जब तक आप ये gaming news का episode देख रहे हो मेरे हाथ में disc आ चुकी होगी और अगर आ चुकी होगी तो मैं उसको instagram पे post कर दूँगा इसलिए जाके जल्दी से मेरे को instagram पे follow कर लो मेरा जो username है इसलिए आपको screen पे दिख रहा है indian soldier underscore one और साथ में जो इसका gameplay है वो hopefully अगर में बाहर डिस्क आ जाती है तो कल से शुरू कर देंगे तो guys काफी liked की गई गेम है ये काफी ज्यादा इसको अच्छा response मिला है तो बैस सबसे बली न्यूस आरी है गूगल स्टेडिया की तरफ से गूगल स्टेडिया कुछ कंट्री में रिलीज हो चुका है और कुछ कंट्री में विदिन फ्यू आर्स हो जाएगा अब initial reports जो आ रही है वो इसको लेकर ये आ रही है कि भाई it's not worth it मतलब अभी तक जो भी response आ रहे है जो भी reviewers है गूगल स्टेडिया को जो यूज कर पा रहे है देर सेंग भाई it was not worth the weight यानि कि जो बताया गया था जिस तरह से ड्रीम्स दिखाई गई थी कि स्ट्रीमिंग गेम स्ट्रीमिंग जो है कि स्ट्रीमिंग सर्विसे जो है वही फ्यूचर होने वाला गेमिंग का अभी तक तो इसको देखने के वाएसा कुछ लग नहीं रहा ह साथ में आपको बता दू कि एक तो स्ट्रीमिंग इशूज आ रहे हैं गेम से और दूसरी चीज़ यह कि सिर्फ वन आर के गेम प्ले के बाद गूगल के लिए तो वन आर के गेम प्ले के बाद जो डेटा यूजज निकल के आ रही है वह करीब 20 तू 25 गीकाबाइट्स 25 गी में especially अगर डेली के आसपास कोई रहता है वो तो शायद इसको यूज कर भी ले लेकिन Metro Cities को छोड़के जाने कि Delhi, Calcutta, Chennai और Mumbai इन चार सिर्च को छोड़के बाकी सब जगा पर मुझे लगता है कि 50 Mbps की Speed भी इतनी common होगी तो मेरे कहाल से Google Stadia जैसे चीज़े अभी तक developing countries याने की India जैसे countries के तो बिल्कुल भी नहीं है अब established countries के अंतर से भी इतने ऐसे reviews आ रहे है तो मैं क्या ही बोलूँ आप खुछ सोच लो कि क्या Google Stadia वर्थ वेट है या नहीं गाइस दूसरी न्यूज आ रही है वैल्व कॉर्परेशन की तरफ से जी हां गाइस वही कॉर्परेशन जो स्टीम को चलाती है स्टीम लाइडरेरी ओन पीसी जो आप यूस करते हैं तो वैल्व जो उसके पीछे की कंपनी है वो जानी जाती थी इन दी अर्ली 2000s फोर हाफ लाइफ गेम तो हाफ लाइफ गेम जिन लोगों को नहीं पता दू बहुत ही क्रिटिकली एक लेम गेम सीरीज है जिसके दो पार्ट आये थे मेजर ली अब उसके थर्ड पार्ट का वेट सालों से सद्धियों से 100-200 सालों से हो रहा है लेकिन जासे Xbox One, PS4 और Steam पर ही होगा यह एक VR गेम होने वाला है और जो Alex है, that is ALYX जो इसका नाम है, that's not A-L-E-X, तो ALYX जो गेम है Half-Life 3 होगा या नहीं या फिर एक नया कोई बीच का चैप्टर होने वाला है, भोनी पता, लेकिन it is said to be a VR game, virtual reality game, अब virtual reality की बात अगर की जाए, त इस समय पूरी दुनिया में जितने भी VR platforms हैं, चाहे वो PC ही क्यों नहीं हो, वो कोई इतने ज़्यादा धमाल नहीं कर पाए, तो I hope के गेम अच्छी हो, VR capable, जो capabilities के अंदर हो अच्छी हो, लेकिन I want के इसका एक normal 2D version भी आए, जो हम लोग अपने PC's या PS4, Xbox One पे खेल सकें, Guys, third news आ रही है, PlayStation 5 की तरफ से और PlayStation 5 ने यहाँ पे patent करा लिया एक नया controller, जी हाँ guys, इस समय आप images देख पा रहे हैं, यह होने बाला है PlayStation 5 का एक नया controller, जिसका नाम होगा DualShock 5, obviously, अब इस controller के अंदर आप सोचे होगा, screen कहां पे है, यह कहां पे है, वो कहां पे है, तो मैं अगर वाकि में यह controller finalize करता है Sony, जिसको patent करा लिया Sony ने, तो hopefully यही controller आपको PS5 के साथ देखने को मिलेगा, this is a good thing, क्योंकि controller का काम क्या होता है, controller simply एक input device है, जिसके अंदर आप commands देते हैं और आपकी game perform करती है, तो I hope कि इस controller के अंदर जो पहली जीजी है, battery life बहुत अच्छ jack होना चाहिए, तो I hope कि इस सब चीजे होनी चाहिए, अब यह नो हो कि mobile phones की तना headphone jacks भी निकाल दिये जाएं, controllers में से, तो I hope कि headphone jack इस बार भी रहेगा PlayStation 5 के controller में, और गाइस, next news जो है, वो Star Wars Jedi Fallen Order को लेकर है, जिसके बारे में आपको बता है कि इसका stock Delhi में तो available नहीं है, ल this game, हर किसी को यह game पसंद आ रही है, single player game है, कोई multiplayer mode नहीं है, simple and best story है, अगर आपको Star Wars को experience करना है, तो go for this game, मैं भी बहुत जल्दी इस game की जो live streaming है, या फिर gameplay जो है, वो अपने दूसरी चैनल इंडियन सो जे स्ट्रीम पर डालूँगा, तो उसको check out जूर कर लेना, link description में ह Last but not least, मैं आपको बता दूँ के एक Reddit पर fight चल रही है regarding next gen consoles, Xbox Carlet और PlayStation 5 को लेकर, वो fight ये है, कि next gen console की success पता है किस चीज़ पर depend करेगी, वो इस चीज़ पर depend करेगी, कि जो बड़े gaming studios है, कौन सी company Microsoft या Sony में से उनको अपनी तरफ खीच लेती है, starting में, for example, जैसे GTA 6 के rumors आते हैं कि GTA 6 PlayStation 5 पर exclusive होगी for a month और for a year, तो अगर ऐसी strategies Sony या Microsoft implement करते हैं, जो बड़े-बड़े gaming studios है, तो अगर वो बड़ी companies को अपनी तरफ खीच लेते हैं, तो I think ये चीज़ उनके लिए work कर सकती है, तो next gen consoles की initial success depend करेगी, कि किस तरह की games जो है, वो exclusive होने वाली है, कौन से platform पर, त उनका concept, design देखने को मिल जाएगा, official companies की तरफ से, तब ये चीज़े clear out हो पाएंगी और जादा, but that's it for today guys, अगर आपको ये gaming news episode अच्छा लगा हो तो like कर देना, comment कर दे नीचे अगर मैंने कोई major news miss कर दियो जो आपको पता है और मुझे नहीं, और साथ में चैनल को subscribe, मिलते आपको आपको अगा है ये बगाई कर आपको ये रखने को ये रखना, क्या ज़ीघड को ये वे तर नहीं, थे तर बबाई टाश कर वे जाएंगी कर देना, कि बगा है ये टावने कर देवर